बहुत समय पहले की बात है, एक बार एक गुरुजी गंगा किनारिस तिर्थ एक गाउं में अपने शिश्यों के सासनान कर रहे थे, तब ही एक रागीर आया और उनसे पूछा महाराज, इस गाउं में कैसे लोग रहते हैं, दरसल मैं अपने मौजुदों निवास्तान से कहीं और जाना चाता हूँ, गुरुजी बोले, जहां तुम अभी रहते हो, वहां किस परकार के लोग रहते हैं, पत पूछी महराज, वहां तो एक से एक कप्टी, दुष्ट और बुरे लोग बसे हुए हैं, रागीर बुला, गुरुजी बोले, इस गाउं में भी बिल्कुल उ रहना है, क्या आप बता सकते हैं कि इस गाउं में कैसे लोग रहते हैं, जहां तुम अभी निवास करते हो, वहां किस परकार के लोग रहते हैं, गुरुजी ने इस रागीर से भी वही परशन पूछा, जी, वहां तो बड़े सब्धे, सुल्जे और अच्छे लोग रहते ह और रागीर के जाते ही उन्होंने पूछा, शमा कीजे गुरुजी और आपने दोनों रागीरों को एक इस्तान के बारे में अलग-अलग बाते क्यों बताई, गुरुजी कंबीरता से बोले शिश्यों, आम तोर पर हम चीजों को वैसे नहीं देखते हैं, जैसे वे हैं, बल आगे से उन्होंने जीवन में सिर्फ अच्छाईयों पर ही ध्यान के इंद्रित करने का निश्चे किया।